दोस्तो इस वीडियो में हम बाताने वाले हैं 20 बीमारी के बारे में तो इस वीडियो को बेगर भगाये हुए और तक जरूर देखिएगा क्योंकि कब बीमारी हो जाएगी, कब आदम भटक जाएगा तो चलिए कमाल की वीडियो को सुरू करते हैं सवाल नमबर एक, रात में जगने के लिए हाथ में कौन सा चीज जरूर होना चाहिए दोस्तो नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चनल को सबस्क्राइब मेरे दोस्त जरूर कीजेगा दोस्तो इसका सही अंसर है रात में जगने के लिए हाथ में टर्चे या बती जरूर होना चाहिए नहीं तो हाथ पाँ में ठिस लगने के खारण आदमी गिर जाता है और मुह हाथ जो है वो फूट जाता है इसलिए जरूर रख है सवाल नमबर दूध दूध में कौन सा चीज नहीं डालने से फेट में फीने के बाद दूध गैस बनने लगता है दोस्तो नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चेनर को सब्सक्राइब मेरे दूस्त जरूर कीजेगा दूस्तो इसका सही अंसर है चीनी और लाइची नहीं डालने से पेट में जो है वो गैस बनने लगता है दूध से यानि आज कल के दूध जो है वो खाद खरी पे उपजाई जाती है इसलिए चीनी जरूर डालें सवाल नमबर तीन खाना में निम्बू किस महिने में जरूर खाना चाहिए कि पेट की बीमारी जो है वो बिलकुल ना हो दूस्तो इसका सही अंसर है गर्मियों के मौसम में खाना में निम्बू जरूर गार कर खाना चाहिए इसमें अनाज के गर्मी जो है वो काट देता है तो बीमारी कभी पेट में नहीं होती है दोस्तों सवाल नमबर चार अतरी में काचरा क्यां जम जाता है दोस्त नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब मेरे दोस्त जरूर कीजेगा दोस्तो इसका सही अंसर है महीना में कम से कम ना मिले तो दही कम से कम दो बार जरूर खाना चाहिए इससे अतरी में जो काचरा है वो बाहर निकल जाता है जो लोग नहीं खाते हैं उन्हीं को काचरा जम जाता है सवाल नमबर पांच किरनी क्यों फेल हो जाता है किसी भी समाई और कहीं पर भी दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो पला एक चैनल को सब्क्राइब मेरे दोस्त जरूर किजेगा दोस्तों इसका सही अंसर है ज्यादा से ज्यादा आयोडी नमक जो है खाना में जो लोग खाते हैं उनकी किर्नी जो होए वो फेल हो जाती है और लाकवा और हालिस की भी विमारी होने की संभावना बना रहता है सवाल नमबर 6 निम्बू पानी और चीनी मिलाक और पीने से क्या फाइदा सरीर में मिलती है दोस्तों जानते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर किजेगा दोस्तो इसका सही अंसर है सरीर में खून की कमी नहीं होती है चीनी पानी निम्बू पीने से गर्मियों के मौसम में जरूर पीना चाहिए ठंधी के मौसम में पीने से सरीर जो है उठंधा पर जाता है बिलकुल ना पी है सवाल नमबर साथ खून पानी क्या हो बन जाता है दोस्तों हम लोगों की सरीर में खून होती है वो पानी कव बन जाता है नहीं जाता है तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों इसका सही अंसर है ज्यादा नमक खाने से और चीनी खाने से खुन जो है वो पानी हो जाता है इसलिए ज्यादा नमक नहीं खाना चाहिए आयोडीन और ज्यादा चीनी भी नहीं खाना चाहिए नहीं तो पानी बन जाता है सवाल नमबर आठ, कमजूर लोगों को रोज क्या खाना में खाना चाहिए दोस्तो नहीं जाते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सबस्क्राइब मेरे दोस्त जरूर कीजेगा दोस्तो इसका सरी अंसर है, कमजूर आदमी को जिनकी सरीर कमजूर हो गई है उनको दूध जो है और रात में जरूर खाना चाहिए उसमें थोड़ा सा चीनी डाल करके और लाइची डालने तो और आच्छा है सवाल नमबर नौ, बारिस के मौसम में लाकवा के रोग क्या हो जाता है सरीर में दोस्तो नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब मेरे दोस्त जरूर कीजेगा दोस्तो इसका सही अंसर है, किसी किसी आदमी के घर में छटरी नहीं हो रहती है उस समय लेटिंग या पिसाब जाते वक्त लेट हो जाता है उसी समय लखवा या फालिस्क वीमारी हो जाती है इसलिए छटरी घर में जरूर रख है सवाल नमबर दस, बजार का सब्जी कब हानी करने लगता है हम लोगों को फेट में दोस्तो नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल के सब्सक्राइब जरूर करें बीमारी से बजने के लिए दोस्तो इसका सही अंसर है जब हम लोग अच्छी तुरा से धोकर के सब्जी नहीं बनाते हैं उसी समय जो है उब बीमारी पायदा होने कि सम्भावना बना राता है इसलिए सब्जी कोई भी लाएं बजार से हैं हो करके ही बनाएं सवाल नमबर 11 टामाटर खाने से क्या क्या फाइदा शरीर में मिलता है दोस्तु नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब मेरे दूस्त जरूर किजेगा दोस्तु इसका सही अंसर है हड़ी मजबूत रहता है दाद मजबूत रहता है और दाद खाज खुजली की बीमारी नहीं होती है इसलिए टामाटर जो है वो खुब खाना चाहिए लेकिन काच्या टामाटर जो है वो कम खाना चाहिए और पका टामाटर सबजी में डाल करके ख खाना चाहिए खाली पेट खाने से तमाटर जो है वो पथरी बनने की संभावना पेट में रहता है सवाल नमबर 12 यातरा पर क्या खाकर कहीं पर भी जाना चाहिए दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब मेरे दोस्त जरूर कीजिएगा सवाल नमबर 13 नारियल किसको ज्यादा खाना चाहिए दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब मेरे दोस्त जरूर कीजिएगा दोस्तो इसका सही अंसर है औरत लोगों को ज़्यादा खाना चाहिए सुखा जो नारियल है बारावाला उससे सरीर जो है ओ अच्छा बन करके रता है और कोई परकार की बिमारी दाग धबे नहीं होती है सवाल नमबर 14 काजू कब खाना चाहिए हम लोगों को दोस्तो नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइट चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा काजू खाने से क्या-क्या फायदा मिलती है दोस्तो इसका सही अंसर है जब पूरा सरीर कमजोर हो जाता है तब आदमी जो है वो काजू खाना फसंद करते हैं इसलिए सुरू से हैं काजू खाना एक जरूर खाना चाहिए दोस्तों सवाल नमपर पंदर जिनको ज़्यादा निंद लगती हो उनको क्या खाना में खाना चाहिए निंद कम लगने के लिए दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजेगा कि जनकारी आप तक पहुंगती रहे दोस्तों इसका सही अंसर है जिन लोगों को ज़्यादा निंद लगती है उनको खाना में जो है वो भात खुब खाना चाहिए भात खाने से निंद जो है वो कम लगेगी और सिहत भी अच्छा रहेगा और आँखों की रूशनी जो है वो बना रहेगा सवाल नमबर 16 बुखार कब लगता है बार-बार किसी भी आदमी को दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब मेरे दोस्त जरूर कीजेगा कि जनकारी आप तक पहुंगती रहे बीमारी के बारे में दोस्तों इसका सही अंसर है जो आदमी करैला का सब्जी नहीं खाते हैं करवी लगने के चलते उनको बार-बार बुखार लगता है और सुगर भी होता है और दाद खाज खुजली की बीमारी होती रहती है एसलिए दोस्तों करैला ज़्यादा से ज़्यादा खाई है कि बीम जरूर किजेगा दोस्तो इसका सही अंसर है घर में माता लक्षमी कभी नहीं आती है और अनराज हो करके चली जाती है फिर दुबारा लवट कर नहीं आती है इसलिए किसी भी महमान को अनादर नहीं करना चाहिए महमान आये तो उसको अच्छा से खिलाना चाहिए पिलाना चाहिए उसको सेवा जो है वो पूरा अच्छी तरह से और सुन्दर करना चाहिए महमान को जो आदरभा होता है वो उचित कर देना चाहिए दोस्तों सवाल नमबर 18 घर में रोज नियम से पुझा पाट करने से क्या फाइदा मिलता है हम लोगों को दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्क्राइब मेरे दूस्त जरूर कर देना है दूस्तों इसका सही अंसर है रोज पुझा पाट करने वाले घर में घर में धन की कमी नहीं होती है और पैसे की कमी कभी नहीं होती है इसलिए रोज नहां धुझा करके अगर आपको लोग पुझा पाट करते हैं अगर बती जलाते हैं और मिठाई चराते हैं धुब दिप करते हैं तो आपके घर में ब्रक्कत होगी सवाल नमबर 19, किसको स्वर्ग का रास्ता फ्राप्त होता है दोस्तो नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब मेरे दोस्त जरूर कर देना दोस्तो इसका सही अंसर है जो लोग सुन्दर रास्ता एक दूसरे को दिखाते हैं उनको स्वर्ग मार्ग मिलता है यानी स्वर्ग जाने की रास्ता पुरा खुला मिलता है भूत प्रेज से उनको कोई भेंट मुलकात नहीं होती है इसलिए दूसरे को आच्छा से आच्छा रास्ता दिखाएं और दूसरे लोगों की सहायता जो है वो जितना हो सके उतना करना चाहिए और काम जो है वो आच्छा करना चाहिए दोस्तों कि स्वर्ग करास्ता प्राप्त हो जाए दोस्तों सवाल नमबर 20 बांदा गोबी की सबजी खाने से क्या क्या फायदा मिलता है सरीर में दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चनल को सब्सक्राइब ज़रू किजेगा बिमारी से बचने के लिए मिरे दोस्त दोस्तों इसका सही अंसर है बंदा गोबी की सब्जी खाने से खोन की कमी सरीर में कभी नहीं होती है और लिबर जो है वो कभी खराब नहीं होता है और अंतरी में रेशा जो है वो बिलकुल आच्छा बन करके रहता है और जो रेशा खतम होने वाला रहता है वो बिल्कूल आच्छा बनने लगता है और अस्थामा की बीमारी नहीं होती है कभी भूल करके भी और अस्थामा वाले रोगियों को जो है वो फाता गोभी जो है वो खुब खाना चाहिए इससे अस्थामा की रोब ठाम रहती है और अस्थामा की बिमारी जर्द से मीट जाती है हम ऐसा के लिए दोस्तो लास्ट में मैं यही कहूंगा कि अगर आप लोग बिमारी से बचना चाहते हैं तो यहांकि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो हम वीडियो बना करके आप लोगों के लिए सही मौके पर आपको दहंगे दोस्तों मैं माताधुरुगा से ही रिक्वेस्ट करूँगा जिकि जहां भी रहें बने रहें सुक सामती से रहें ठैंक्यी में मेरे बहालियो